Hello everyone, welcome to my cooking lunch vlog. I hope all of you are doing well. तो आज मैं वही बेसिक सा प्लेन सा खाना बना रही हूँ, लेकिन अगर आप इस तरह से खाना बनाएंगे ना तो वही बेसिक बोरिंग सा खाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। आपको लगेगा कि बस मतलब मज़ा आ गया खा करके। तो आज मैं एक सिंपल सा दाल बनाऊंगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पर मूंग की दाल और मसूर की दाल और साथ ही मैं अरहर की दाल को धो करके भीगने के लिए रख दिया है। और जो दाल की क्वांटिटी है ना, तीनों इक्वल ली है मैंने। अगर आपको मन हो तो जो आपको पसंद हो तो आप किसी भी दाल की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही मैं बनाऊंगी यहाँ पर आलू गोभी की सूखी सब्ज़ी, और मतलब इसमें लहसुन प्याज वगैरह नहीं रहेगा। तो बहुत लोग मुझे कमेंट करते हैं कि आप बिना लहसुन प्याज के कुछ भी नहीं बनाती क्या? तो ऐसा नहीं है, मैं बहुत सारी चीज़ें बिना लहसुन प्याज की भी बनाती हूँ। अगर आप देखेंगे तो शायद आपको पता चलेगा। तो इसके लिए मैंने गोभी है ना वो अच्छे से देख लिया है, इसमें कोई कीड़े वगैरह नहीं है, और इसे गर्म पानी में डाल दिया है, साथ ही थोड़ा सा नमक डाल करके। और साथ ही मैंने यहाँ पर आलू लिया है, जिसे मैं यहाँ पर टुकड़ों में काट रही हूँ। आप इस तरह से जब भी आलू की सब्ज़ी बनाना तो थोड़े बड़े-बड़े साइज़ के काटेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, लगेगा कहीं बाहर का खाना खा रहे हैं। साथ ही मैंने इधर कढ़ाई चढ़ा दिया है और उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डाला है, मतलब थोड़ा नहीं, थोड़ा सा थोड़ा ज़्यादा है। उसमें डाल दिया है मैंने गोभी, जिसे मैंने हल्का सा बॉईल किया था। वो गोभी एकदम क्लीन थे। और दो चार बार गोभी को चलाने के बाद मैंने इसमें आलू भी डाल दिया है। अब आपको क्या करना है ना, दोनों गोभी और आलू को आपको अच्छे से लो फ्लेम से मीडियम फ्लेम करते हुए इसे अच्छे से एकदम भून लेना है, जब तक कि जो गोभी आलू दोनों हल्के हल्के ब्राउन ना हो जाएं। अब चलते हैं इधर दाल बनाने की तरफ। तो मैंने जो दाल डाली थी ना, इस तरह से अगर आप पहले दाल थोड़ी सी भिगा देंगे ना तो बहुत जल्दी से बन जाता है। तो स्टार्टिंग में ही मैंने यहाँ पर दाल को भीगने के लिए रखा था, तो कुकर में डाल दिया है। उसमें डाल दिया एक टमाटर स्लाइस की हुई, साथ ही थोड़े से मखाना डाले हैं। अगर आप मखाने को देख लें अंदर से, मतलब कई बार कीड़े वगैरह रहते हैं। साथ ही हल्दी, नमक और एक दालचीनी का टुकड़ा डाला है। इस तरह से अगर मैं दाल बनाती हूँ ना मखाना डाल करके, तो अव्यू को बहुत अच्छा लगता है, वो बहुत मन से खा लेता है। साथ ही मैंने अब थोड़ा सा घी डाला है ताकि कुकर अच्छा मतलब ज़्यादा गंदा ना हो। वैसे घी डालने से टेस्ट भी बढ़ जाता है। और साथ ही मैंने सब्ज़ी में डालने के लिए यहाँ पर बारीक बारीक अदरक और मिर्च काटी है। और हाँ, मैं बोलना भूल गई, ढक्कन लगा करके आपको दाल में ना चार विसल आने तक इसे पका लेना है।
जो आलू गोभी थे ना, वो अच्छे से यहाँ पर ब्राउन हो गए हैं तो इसे मैंने निकाल लिया है यहाँ पर। थोड़ा सा तेल था कढ़ाई में, थोड़ा सा मैंने और डाला है। अब डालेंगे पंचफोड़न, जिसमें मैंने जीरा, सौंफ, मेथी, सरसों और थोड़ी सी अजवाइन ली है। साथ ही एक तेज़पत्ता और हींग डालेंगे और बारीक कटी हुई अदरक और मिर्ची डाल देंगे। अच्छे से इसे लो फ्लेम पे भूनेंगे जब तक कि जो मतलब अदरक और मिर्च अच्छे से भून ना जाए, जलाना नहीं है। साथ ही मैं सब्ज़ी में डालने के लिए एक टमाटर काट रही हूँ और जब यह अदरक मिर्ची भून जाए तो टमाटर डाल देंगे इसमें। अभी आपके यहाँ टमाटर क्या रेट मिल रहा है मुझे कमेंट कीजिएगा। अब क्या करेंगे कि यहाँ पर जो मसाले डालेंगे तो मैंने हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, साथ ही लाल मिर्च का पाउडर और नमक डाल दिया है। और यहाँ पर ना अब आपको इसे अच्छे से भूनना है जब तक कि जो टमाटर अच्छे सॉफ्ट ना हो जाएं और मसाले भुन ना जाएं, तब तक के लिए आप इसे अच्छे से भूनें। साथ ही मैंने लिया यहाँ पर दो से तीन चम्मच के करीब दही। दही यहाँ मीडियम खट्टा है, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं है। ऐसे अच्छे से फेंट लेंगे। तो मैं यहाँ सूखी सब्ज़ी बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पर दही डाल दिया है। दही डालेंगे ना इस तरह से आलू गोभी की सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। फ्लेम को आज मैंने हाई रखा है और दही डाल दिया है। जब भी आप दही ऐड करें सब्ज़ी में तो या तो फ्लेम को एकदम लो कर दे या फिर हाई करें, तो दही बिल्कुल भी नहीं फटती है। जैसे यहाँ पर जो दही डालने के बाद मैंने अच्छे से मिला लिया है, फिर इसमें ऐड कर दिया है अपना आलू गोभी। अब देखिए इसे यहाँ पर आपको भूनना है, मतलब भूनते हुए पकाना है। वैसे आलू गोभी यहाँ पर ऑलमोस्ट पके हुए थे तो मैंने यहाँ ढक्कन लगा करके इसे ढक दिया है। और साथ ही मैं यहाँ पर बनाऊंगी पत्ते वाले प्याज की सब्ज़ी, सूखी सब्ज़ी बेसन डाल के बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। वैसे कल जो मैंने मंचूरियन बनाया था ना, उसी में काफ़ी सारा प्याज बचा हुआ था ये पत्ते वाला, उसीलिए मैं आज यहाँ पर इसकी सब्ज़ी बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से धो लिया है और इसे काट लिया है। जो आलू गोभी थे ना वो भी यहाँ पर ऑलमोस्ट हो गए हैं, मैं यहाँ पर चेक कर ले रही हूँ। देखिए जो आलू है ना यहाँ पर अच्छे से पक गए हैं। तो इसमें डाला है मैंने थोड़ा सा गरम मसाला, साथ ही इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी और हरा धनिया डाल देंगे काट करके। अगर आपको यहाँ पर सब्ज़ी को ग्रेवी वाली बनानी है ना तो आप यहाँ पर पानी डाल दें, उसके बाद आप ये सब्ज़ी ग्रेवी वाली बन जाएगी। फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है मैंने और इधर जो है ना वो <laughs> दाल भी अच्छे से पक गया है, देखिए। अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो गई है, एकदम प्लेन दाल है, बेसिक वाला, बिना प्याज लहसुन का। अब दाल में एक सिंपल सा तड़का लगा लेते हैं तो इसके लिए मैंने यहाँ पर तड़का पैन चढ़ाया उसमें एक तेज़पत्ता मतलब घी डाला है और थोड़ी सी राई डाली है, आप चाहें तो जीरा भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हींग डालेंगे और कसूरी मेथी और फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है मैंने। साथ ही थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च की पाउडर डाली है। देखने में कलर अच्छा आता है बट तीखा बिल्कुल भी नहीं होता है। देखिए यहाँ पर जो दाल है कितनी ज़्यादा यमी लग रही है। वही बेसिक सा प्लेन सा दाल है बट देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। खा के बताइएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ट्राई करके देखिएगा कभी, अगर आप प्लेन दाल हमेशा रोज़ रोज़ बनाते हैं तो कुछ इस तरह से ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। प्याज बना लेते हैं तो इसके लिए मैंने तेल डाला, साथ ही थोड़ी सी सौंफ डाली है। और जो हरे वाली प्याज थी ना, उसका वाइट पार्ट डाला है मैंने मतलब नीचे का जो छोटा छोटा प्याज होता है ना, वो डाला है। साथ ही इसमें डाल दिया मैंने दो चम्मच के करीब बेसन। अब यहाँ पर जो प्याज है ना, उसके साथ बेसन को भूनेंगे लो फ्लेम पे, जब तक कि जो बेसन का कच्चापन निकल ना जाए, उसके बाद जो ये प्याज के पत्ते काटे थे ना, वो ऐड कर देंगे। साथ ही हल्दी, नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। बहुत थोड़ा सा नमक ऐड करिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो प्याज के पत्ते हैं ना, सब गल के थुड़कू सा हो जाएँगे। <laughs> उधर मैंने चावल चढ़ाया है। देखिए ये सब्ज़ी ना मतलब मुश्किल से आपको पाँच मिनट लगेगी बनाने में और बहुत ज़्यादा यम्मी लगती है खाने में। प्लीज़ आप लोग एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत बहुत यम्मी लगती है। देखिए यहाँ पर ये जो प्याज है ना बन के तैयार है और इधर राइस भी हो गया है। तो लेट हो रहा था मुझे थोड़ा तो इसलिए मैंने कुकर खोल दिया है। चावल भी अच्छे हो गए थे और ये रहे सुपर यम्मी दाल प्लेन वाली और ये सूखी आलू गोभी, साथ ही प्याज के पत्ते वाली सब्ज़ी। कैसी लगी मुझे वीडियो कमेंट करके बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। और अगर आप लोग कोई नई रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर से कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूँगी बनाने की। मिलती हूँ इसी तरह के आसान और इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।